आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास टेंथ के साइंस सब्जेक्ट के रसायन विज्ञान विषय के मोस्ट इंपॉर्टेंट दो नंबर वाले क्वेश्चनों की तैयारी करवाऊंगा, जिनके एग्जाम में आने की संभावना सबसे अधिक है। मैंने इन क्वेश्चनों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से और सैंपल पेपर से तैयार किए हैं, क्योंकि वही क्वेश्चन सबसे अधिक इंपॉर्टेंट होते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। पहला क्वेश्चन देखते हैं अब। रसायन विज्ञान के क्वेश्चन है, दो दो नंबर वाले क्वेश्चन है और पहला क्वेश्चन है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस एक शुष्क लिटमस पत्थर के रंग को क्यों नहीं बदलती है? आंसर देखें, जल के न होने के कारण शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस H positive यानी कि धनात्मक आयन उत्पन्न नहीं करती है, अतः यह अम्लीय अभिलक्षण को प्रदर्शित नहीं करती, इसलिए शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र का रंग नहीं बदलती है। दूसरा क्वेश्चन है, आपके अनुसार उत्कृष्ट गैसों को अलग समूह में क्यों रखा गया है? आंसर देखें, उत्कृष्ट गैसें बिल्कुल निष्क्रिय हैं तथा इनके बाह्यतम कोश में बाह्यतम कोश पूर्ण है। ये गैसें सामान्य परिस्थितियों में किसी तत्व से संयोग नहीं करती, उसी कारण उत्कृष्ट गैसों को अलग समूह में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में जलने से पहले जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? आंसर देखें, मैग्नीशियम रिबन एक क्रियाशील धातु है। वायु के संपर्क में आकर यह ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके सफ़ेद रंग की मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत बना लेती है। यह परत मैग्नीशियम के जलने में रुकावट अवरोध उत्पन्न करती है, जिसे हटाना आवश्यक होता है। अतः वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अम्ल को तनुकृत करते समय यह यह क्यों अनुशासित करते हैं कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए न कि जल को अम्ल में? यानी कि अम्ल को तनुकृत करते समय इस चीज़ का ध्यान क्यों रखें, क्यों रखा जाता है कि अम्ल को जल में मिलाना होता है न कि जल को अम्ल में। आंसर देखें, किसी अम्ल एवं जल की क्रिया अत्यंत ऊष्माक्षेपी होती है। तनुकरण के लिए जब हम बीकर में रखे जल में अम्ल डालते हैं तो उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा अपेक्षाकृत कम होती है, परंतु यदि बीकर में रखे अम्ल में जल डालें तो उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा बहुत अधिक होगी, यानी कि हीट ज़्यादा जनरेट होगी। इस कारण से जल तथा अम्ल का मिश्रण बाहर छलक सकता है एवं शरीर के किसी अंग को हानि पहुंचा सकता है। इसके अतिरिक्त ताप बढ़ने से कांच का पात्र, यानी कि जो पात्र का मतलब होता है जो कोई बर्तन है, भी टूट सकता है, यानी कि वह बर्तन भी टूट सकता है, जिससे दुर्घटना हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, आधुनिक आवर्त सारणी के आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु साइज किस प्रकार परिवर्तित होते हैं, कारण लिखिए। आंसर देखें। किसी आवर्त में, आवर्त सारणी में बाईं ओर से दाईं ओर जाने पर परमाणु आकार घटता है, क्योंकि तत्वों में कक्षों की संख्या समान रहती है, परंतु नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या बढ़ने के कारण धन आवेश बढ़ता है, बढ़ता रहता है। इसके कारण नाभिक तथा बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉनों के बीच आकर्षण बल बढ़ जाता है, जिसके फलस्वरूप आकार छोटा होता जाता है। उदाहरण के लिए Mg परमाणु का आकार Na परमाणु के आकार से छोटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे को जंग से बचाने के लिए दो तरीके बताएं। तो आंसर देखें, पहला है लोहे पर जिंक की परत चढ़ाकर, इस प्रक्रम को गैल्वीकरण, गैल्वीकरण कहते हैं। और दूसरा है लोहे पर पेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, मिश्र धातु और अमलगम में अंतर स्पष्ट कीजिए। आंसर देखें, मिश्र धातु है और अमलगम है। पहला पॉइंट है, यह धातुओं अथवा एक धातु एवं अधातु का समांगी मिश्रण होता है। अमलगम में यह मरकरी तथा अमल धातु का समांगी मिश्रण होता है। उसके बाद यह मिश्रण, यह मिश्रण यानी कि धातु अमलगम भी हो सकती है और नहीं भी। उदाहरण के लिए कांसा। सभी अमलगम मिश्र धातु होते हैं, उदाहरण के लिए सोडियम अमलगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, धोने का सोडा एवं बेकिंग सोडा के दो दो प्रमुख उपयोग बताइए। तो पहले है धोने का सोडा के उपयोग। पहला है इसका उपयोग कांच, साबुन तथा कागज उद्योग में होता है। उसके बाद दूसरा है जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए इसका उपयोग होता है। उसके बाद है बेकिंग सोडा के उपयोग। पहला है इसका उपयोग बेकिंग पाउडर के घटक के रूप में बेकरी में होता है। और उसके बाद है उदर में अम्लीयता को दूर करने के लिए प्रति अम्ल के रूप में इसका उपयोग किया जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु साइज किस प्रकार परिवर्तित होती है, कारण लिखिए। आंसर देखें, आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु साइज बढ़ता है क्योंकि क्रमागत रूप से प्रत्येक तत्व के परमाणु में एक कक्ष अधिक जुड़ जाता है, अर्थात कक्षों की संख्या में वृद्धि होती है। उदाहरण के लिए समूह आई के तत्वों के परमाणुओं के कक्षों में संख्या में की संख्या में वृद्धि होने के कारण परमाणु आकार बढ़ता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, वियोजन अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं, रासायनिक समीकरण सहित एक उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, वियोजन अभिक्रियाएं जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में अभिकर्मक सरल अवयवों में टूट जाता है उन्हें वियोजन अपघटन अभिक्रियाएं कहते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है रासायनिक अभिक्रिया। सभी वियोजन अभिक्रियाएं ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? आंसर देखें, लोहे की कील एवं कॉपर सल्फेट विलयन में निम्नलिखित विस्थापन अभिक्रिया होती है। तो ये जो है रासायनिक अभिक्रिया है। लोहा आयरन तांबे की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होने के कारण कॉपर को कॉपर सल्फेट लवण के विलयन में से विस्थापित कर देता है, इसलिए आयरन सल्फेट बनने के कारण कॉपर सल्फेट का हल्का नीला रंग समाप्त हो जाता है तथा विलयन का रंग हल्का हरा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उदासीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, उदासीकरण अभिक्रिया वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अम्ल एवं क्षार क्रिया करके लवण एवं जल बनाते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। उदाहरण के लिए यह है रासायनिक अभिक्रिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है और क्या बनाता है, सोडियम क्लोराइड और जल बनता है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी आई तथा सोडियम हाइड्रोक्लोराइड परस्पर क्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसी पदार्थ एक्स के विलयन का उपयोग सफेदी करने के लिए होता है, तो पदार्थ एक्स का नाम तथा उसका सूत्र लिखिए। और दूसरा है ऊपर आई में लिखे पदार्थ एक्स का जल के साथ अभिक्रिया लिखिए।
तो पहले का आंसर है पदार्थ एक्स बिना बुझा चूना है, इसका रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड तथा सूत्र सी ए ओ है। और दूसरे का आंसर है कैल्शियम ऑक्साइड और प्लस में जल, यानी कि ये दोनों मिलकर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। लोहा तांबे की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होने के कारण कॉपर को कॉपर सल्फेट आवरण के विलयन में से विस्थापित कर देता है, इसलिए आयरन सल्फेट बनने के कारण कॉपर सल्फेट का हल्का नीला रंग समाप्त हो जाता है तथा विलयन का रंग हल्का हरा बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए। तो भाप के साथ आयरन, इन दोनों की रासायनिक अभिक्रिया लिखनी है और जल के साथ कैल्शियम तथा पोटेशियम। तो आंसर नीचे लिखा हुआ है, ये पहले का है और ये दूसरे का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, विस्थापन अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं, एक उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, वे अभिक्रियाएं जिनमें किसी यौगिक में एक परमाणु या परमाणुओं का समूह किसी परमाणु या परमाणुओं के समूह द्वारा विस्थापित कर दिया जाता है उसे विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। नीचे उदाहरण लिखा हुआ है, ये उदाहरण है। यहाँ आयरन कॉपर सल्फेट के विलयन से तांबे को विस्थापित कर देता है। क्वेश्चन नंबर 16, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है, इसकी निर्माण विधि का रासायनिक समीकरण दीजिए। आंसर देखें, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र N A C H O three है। बेकिंग सोडा निर्माण है, यहाँ पर यह गलत हो गया था। बेकिंग सोडा निर्माण के लिए कच्चे सामान के रूप में सोडियम क्लोराइड तथा अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। C O two carbon dioxide, H two O पानी तथा एन एच थ्री अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। और नीचे रासायनिक अभिक्रिया इसकी लिखी हुई है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, द्विस्थापन अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं? आंसर देखें, वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें दो यौगिक क्रिया करके आयनों को परस्पर बदलने के द्वारा नए यौगिक बनाते हैं उन्हें द्विस्थापन अभिक्रियाएं कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, संयोजन अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं? एक उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके केवल एकल उत-, उत्पाद बनाते हैं, यानी कि केवल एक उत्पाद बनाते हैं, उन्हें संयोजन अभिक्रियाएं कहते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ क्रिया करके बुझा हुआ चूना बनाता है। नीचे यहाँ पर समीकरण दिया हुआ है, कैल्शियम ऑक्साइड और जल ये दोनों मिलकर एक तत्व बनाते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यानी कि एक उत्पाद बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, घुलनशील धातु ऑक्साइड को जल में घुलने से क्या होता है? घोलने से क्या होता है? एक उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, घुलनशील धातु ऑक्साइड जैसे सोडियम ऑक्साइड तथा पोटेशियम ऑक्साइड जल में घुलकर क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। रासायनिक अभिक्रिया है, यहाँ सोडियम ऑक्साइड और जल मिलकर जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड बना रहे हैं। तो ये थे आपके क्लास टेंथ के रसायन विज्ञान के दो नंबर वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।